नमस्कार, हमारे चैनल Hindu Rituals में आपका स्वागत है।
आइए जानते हैं गृहस्थ आश्रम क्या है। स्त्री पुरुष का जो वैवाहिक बंधन है उसी का नाम गृहस्थ आश्रम है और उन दोनों के एक होकर रहने से ही गृहस्थ का काम सुचारू रूप से संचालित होता है। गृहस्थ आश्रम सब आश्रमों में श्रेष्ठ माना गया है। जिस प्रकार वायु का आश्रय प्राप्त करके सभी प्राणी जीवित रहते हैं, उसी प्रकार गृहस्थ आश्रम प्राप्त करके सभी आश्रमी अर्थात ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थी और सन्यासी निर्वाह करते हैं। क्योंकि ब्रह्मचर्य आदि तीनों आश्रम गृहस्थों से ही वेदाध्ययन और अन्न को प्राप्त करते हैं, इसलिए गृहस्थ आश्रम ही सर्वश्रेष्ठ है। अक्षय स्वर्ग और सांसारिक सुख चाहने वाला मनुष्य प्रयत्न के साथ गृहस्थ आश्रम का आश्रयण करे। जो असंयमी है वे गृहस्थ आश्रम को नहीं चला सकते। गृहस्थ आश्रम को चलाने के लिए आवश्यक है कि स्त्री पुरुष अपने शरीर और मन को खूब बलवान तथा संयत बनाए। सांसारिक व्यवहारों को उत्तम रीति से चलाने के लिए विद्याबल प्राप्त करें, तभी शूरवीर और बुद्धिमान संतान पैदा होगी। इसी से गृहस्थ आश्रम का बोझ संभाल कर अन्य आश्रमों की सेवा की जा सकेगी। गृहस्थ आश्रम में स्त्री पुरुष को काम वासना रहित प्रेम भाव से संयतेंद्रिय रहकर ज्ञान सहित संतान उत्पन्न करना चाहिए। वह गृह स्वर्ग के समान है जिसमें स्त्री पुरुष एक दूसरे से प्रेमयुक्त व्यवहार करते हैं तथा दोनों ईश्वरीय प्रकृति के नियमानुसार अपने कर्तव्य का पालन करते हैं। अन्यथा कामना सक्त होने से स्त्री पुरुष व्यवहार पर कोई प्रतिबंध नहीं रहता। संयम ही सर्वोत्कृष्ट उपाय है। संयम अव्यवहारिक नहीं है। कृत्रिम साधनों से मन उच्छृंखल बनता है। मन की चंचलता से विषय सेवन की परिमिति नहीं रहती। गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करने के पश्चात स्त्री पुरुष को स्वधर्म में रत रहते हुए एक दूसरे का रक्षक बनकर रहना चाहिए, ना कि इंद्रिय के क्षणिक सुख भोग के वशीभूत होकर एक दूसरे के भक्षक बन जाए। यह सत्य है कि स्त्री शक्ति रूपा है और शक्ति का स्रोत है। सारे संसार को शक्ति स्त्री जाति से ही मिलती है, पर उसकी शक्ति की देखरेख करना कौमारावस्था तक पिता का कर्तव्य है। दिन प्रतिदिन उत्तरोत्तर उसकी शक्ति का विकास होता रहे, इसका भार पिता पर है। युवावस्था में विवाह के बाद उसकी शक्ति की देखरेख का भार पति पर होता है। गृहस्थ धर्म को सुचारू रूप से संचालित एवं धर्मयुक्त संतानोत्पत्ति करते हुए उसकी देखरेख करना अर्थात उसकी शक्ति कहीं कम न हो जाए, इस बात का ध्यान रखना पति का कर्तव्य हो जाता है।
गृहस्थ आश्रम समाप्त करने के बाद उसकी शक्ति की देखरेख करना और सेवा करना पुत्र का कर्तव्य है। उसकी शक्ति का जितना संचय रहेगा उतना ही उसकी आत्मा का विकास होगा और आत्मा का प्रकाश बढ़ने से उसको मोक्ष की प्राप्ति होगी। कम से कम पुनर्जन्म में यह संचित शक्ति उसके लिए सहायक होगी। शास्त्रों ने पिता की अपेक्षा माता का सहस्र गुणा सम्मान करना कहा है। धार्मिक दृष्टि से चतुर्थाश्रमी यति सर्वबंध है। गृहस्थ पिता भी सन्यासी पुत्र का वंदन करता है, परंतु उस सन्यासी के लिए भी धर्मानुसार माता की वंदना विहित है। गृहस्थ आश्रम धर्म में बंधा होता है, जिससे कि वह सुचारू रूप से चलता रहे। विवाह के समय जो अग्नि स्थापित की गई है, उस अग्नि में विधि पूर्वक प्रातः सायं हवन आदि गृह कर्म, पंच महायज्ञ और पाक भी तैयार कर लेना चाहिए। गृहस्थ के लिए हिंसा के 5 स्थान हैं। ये हैं चूल्हा, चक्की, झाड़ू, ओखली, मूसल और घड़ा। इन पांचों के व्यवहार से चींटी से लेकर सूक्ष्म जंतुओं की अनजान में भी हिंसा होती है, इसलिए इन पांचों को पंचसूना यानी 5 हिंसा के स्थान कहा जाता है। अन्यत्र ब्रह्म यज्ञ के स्थान पर ऋषि यज्ञ का भी वर्णन आता है। इन पांचों हिंसाओं की निवृत्ति के लिए महर्षियों ने गृहस्थों के निमित्त पंच महायज्ञों का विधान किया है। वे पंच महायज्ञ ये हैं: ब्रह्मयज्ञ, पितृयज्ञ, देवयज्ञ, भूतयज्ञ और नृयज्ञ। अध्ययन अध्यापन करना ब्रह्मयज्ञ होता है, तर्पण करना पितृयज्ञ होता है, हवन करना देवयज्ञ होता है, बलि वैश्वदेव करना भूतयज्ञ और अतिथि पूजन करना नृयज्ञ होता है। गृहस्थ यथाशक्ति इन पंच महायज्ञों को करते रहे, छोड़े नहीं। जो गृहस्थ देवता, अतिथि, सेवक, माता पिता तथा स्वयं को अन्न से भरण पोषण नहीं करता, वह सांस लेता हुआ भी मुर्दा होता है। कुछ मुनिजन अहुत, हुत, प्रहुत, ब्राह्महुत और प्राशित इन 5 कर्मों को पंच महायज्ञ मानते हैं। वस्तुतः अहुत आदि नाम मात्र का अंग है। यहाँ अहुत शब्द से ब्रह्मज्ञ रूप जप, हुत शब्द से देवयज्ञ नामक होम, प्रहुत शब्द से भूत यज्ञ नामक भूत बलि, ब्राह्मयुक्त शब्द से मनुष्य यज्ञ और प्राशित शब्द से पितृयज्ञ ही समझना चाहिए। यदि दारिद्र्य आदि दोष से अतिथि भोजन आदि कार्य करने में गृहस्थ समर्थ नहीं हो, तब वह ब्रह्मयज्ञ रूप वेद पाठ में और दैव कर्म रूप होम में संलग्न हो जाए, क्योंकि इन दोनों से गृहस्थ जड़ जंगम समस्त जगत को धारण करता है। अतः विधि पूर्वक किया गया हवन सूर्य को प्राप्त होता है। सूर्य से वृष्टि होती है, वृष्टि से अन्न और अन्न से प्रजा का जन्म तथा भरण पोषण होता है।
इसी प्रकार के अपडेट्स लेते रहने के लिए हमारे चैनल Hindu Rituals को Subscribe करना और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलें। धन्यवाद।